हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Medicament Knowledge में आपका स्वागत है। आज हमारे पास है mifegest kit, जो कि अनवांटेड किट का अल्टरनेट है, यानी कि जो काम अनवांटेड किट का है वो ही काम mifegest kit का है। आज की इस वीडियो में हम इस किट का कंप्लीट रिव्यू करेंगे, जानेंगे इस किट का किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, इससे होने वाले क्या-क्या नुकसान है, इसे लेने का तरीका क्या है, इन सभी जानकारियों के बारे में आगे हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं। बस आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें और यदि आप भी हमारे चैनल के माध्यम से ऐसे ही दवाइयों जुड़ी जानकारी पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि हर आने वाली ऐसी ही नई वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। सबसे पहले हम इस किट का ओवरव्यू देख लेते हैं। यह जो किट है जाइडस कैडिला द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है और यह मार्केट में mifegest kit के नाम से उपलब्ध है। आप इसे किसी भी मेडिकल स्टोर से चार सौ तिरासी रुपए की एमआरपी पे परचेज कर सकते हैं। आपको इस किट के अंदर पांच टैबलेट देखने को मिलती हैं। सबसे ऊपर जो सिंगल टैबलेट है वह होते हैं मिफेप्रिस्टोन की, जो कि 200 mg की क्वांटिटी में होती है, और बाकी जो नीचे की आपको टैबलेट दिखाई दे रही हैं वह होती है मिसोप्रोस्टोल की, जो कि 200 माइक्रोग्राम की क्वांटिटी में होती हैं। अब बात कर लेते हैं इस किट से होने वाले फायदों के बारे में। दोस्तों, यह जो किट है एबॉर्शन कराने के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी कि प्रेगनेंसी को खत्म करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। यदि आप नहीं चाहते कि आपके गर्भ में जो गर्भ है वह रहे, आप उसे खत्म करना चाहते हैं, तो आप इस किट के माध्यम से बहुत ही आसानी से अपने उस गर्भ को खत्म कर सकते हैं। यदि आपकी प्रेगनेंसी सत्तर दिन तक की है तो आप इस किट के इस्तेमाल से अपनी उस प्रेगनेंसी को खत्म कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस किट को इस्तेमाल करने के तरीके की। आपको सबसे पहले दिन हल्का सा नाश्ता कर लेना है और हल्का सा नाश्ता कर लेने के बाद में आपको जो सबसे ऊपर एक सिंगल टैबलेट दिखाई दे रही है, उसे पानी से ले लेना है। दोस्तों, यह जो टैबलेट है यह आपके गर्भ में जो गर्भ बढ़ रहा है उसे रोकने का काम करती है। इस टैबलेट को लेने के बाद में आपको 48 घंटे के लिए रुकना है, यानी कि दो दिन के बाद में आपको उसी टाइम, जिस टाइम यह पहली टैबलेट ली थी, हल्का सा नाश्ता कर हल्का सा नाश्ता करना है और आपको सबसे ऊपर वाली टैबलेट के जो नीचे दो टैबलेट हैं उन्हें ले लेना है। और जैसे ही आप इन दोनों टैबलेट को लेते हैं तो कुछ ही घंटे बाद आपकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरू हो जाती है, यानी कि आपके गर्भ में जो गर्भ है वह टर्मिनेट होना शुरू हो जाता है, गर्भपात होना शुरू हो जाता है। फिर उससे अगले दिन आपको फिर से हल्का सा नाश्ता कर लेना है और हल्का सा नाश्ता कर लेने के बाद में नीचे वाली जो दो टैबलेट हैं उन्हें लेना है। जैसे ही आप सबसे नीचे वाले दोनों टैबलेट को लेते हैं तो आपकी जो प्रेगनेंसी है वह कंप्लीट तरीके से टर्मिनेट हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं कि आपको कैसे पता लगेगा कि हमारी जो प्रेगनेंसी है कि हमारी जो प्रेगनेंसी है वह कंप्लीट तरीके से टर्मिनेट हुई है क्या नहीं। दोस्तों, यदि आपकी जो मेंस्ट्रुएशन ब्लीडिंग है वह शुरू में हैवी होती है और शुरू में हैवी होने के बाद में जैसे कि आगे की तरफ दिन बढ़ते हैं वह कम होना शुरू हो जाती है। यदि आपकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल इस तरीके से होती है और पंद्रह दिन के अंदर बंद हो जाती है तो आपका जो प्रेगनेंसी का टर्मिनेटिंग का प्रोसेस है वह पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया है, यानी कि आपके गर्भ में जो गर्भ था वह कंप्लीट तरीके से टर्मिनेट हो चुका है। यदि हम बात करें आपकी ब्लीडिंग रेगुलर हाई फ्लो में हो रही है और पंद्रह दिन से ज्यादा तक चल रही है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। और यदि आप इस किट को लेने के बाद में आपको वोमिटिंग आ जाती है तो आप दोबारा से इस किट का इस्तेमाल करें। अब बात कर लेते हैं इस किट से होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। इस किट को लेने के बाद में आपको नोजिया यानी कि उल्टी जैसी फीलिंग होना, उल्टी होना, दस्त लगना, पेट में मरोड़ मारना, गर्भाशय में संकोचन होना और हैवी ब्लीडिंग होना आदि जैसे साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, मेरे द्वारा इस किट के बारे में दी गई जानकारी आपको यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।